सोमवार की बात mba vk Singh के साथ, Monday talk with mba vk Singh. जी दोस्तों, आज सोमवार की बात में हम सिर्फ और सिर्फ बात करेंगे दोस्तों hydrogen green energy, solar energy, renewable energy जिसको अक्षय ऊर्जा और पावर सेक्टर की बात, हाइड्रोजन स्टॉक्स की। आज भले ही ग्रीन ना हो stocks share, hydrogen share stocks जो हमने सुबह बताया था, भले ही आज ग्रीन में नहीं है दोस्तों, इसलिए कि जब ये ग्रीन में जब होगा तो इसका असली अस्तित्व सामने आएगा और ये रंग बदलना शुरू कर दिया। इसलिए कि भारत सरकार की जो फैसला है पूरी दुनिया को जीवन देने के लिए, पूरी दुनिया के कल्याण के लिए, जो कार्बन उत्सर्जन को रोकने के लिए जो कदम है, उसमें हमारा यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका भी साथ दे रहा दोस्तों। जी हाँ, बहुत ही अच्छी बात है। और जिस स्टॉक को हम इस वीडियो में बताने जा रहे हैं वो अच्छी तरह ध्यान से सुन लीजिए और जान लीजिए कि आने वाले समय में इसको कभी भी नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं हम, और आप भी नहीं कीजिएगा, क्योंकि स्टॉक मार्केट में दोस्तों पैसा, सभी लोग पैसा बनाने के आते हैं, आते बनाने के लिए आते हैं, चाहे वो म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करें तो म्यूचुअल फंड में वे लोग करते हैं जिनको स्टॉक मार्केट की जानकारी नहीं है। और स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट करने वाले जो म्यूचुअल फंड कंपनियां हैं वो भी इसी स्टॉक मार्केट से कमाकर आपको जो म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करते हैं उनको देती हैं, क्योंकि उनका बहुत बड़े बड़ा एक टीम है, बहुत बड़ी एक टीम होती है जो एक सिस्टम के अनुसार चलती है और उनको मिनटों सेकेंडों में मालूम रहता है कि कौन सा स्टॉक में अभी एक घंटा के अंदर वो सारे कंपनियों में इन्वेस्ट करेंगे, बेचेंगे, खरीदेंगे, बेचेंगे, खरीदेंगे और इनका जो डिपार्टमेंट है एक तरह से म्यूचुअल फंड जो कंपनियां हैं एक तरह से बेरोज़गारी कम करने का भी काम कर रही है देश में। तो म्यूचुअल फंड की जितनी भी कंपनियां हैं वो देश के हित में काम कर रही हैं और वैसे लोगों का इन्वेस्टमेंट सेव करके रखती है जो स्टॉक मार्केट में नहीं जानते हैं कि कहाँ पे पैसा किस कंपनी में लगाया जाए। चलिए दोस्तों, दूसरी तरफ हम बात कर लें कि हाइड्रोजन, क्यों हाइड्रोजन ग्रीन एनर्जी और रिन्यूएबल एनर्जी, सोलर एनर्जी हमारे देश के लिए नहीं सिर्फ पूरी दुनिया के लिए ज़रूरी है। और ये आपको जिसमें से relienceIndustries और NTPC, GAIL, Adani green energy और गुजरात एल्काइंस लिमिटेड और L and T, Reliance infrastructure जो आने वाले समय में इसकी एक ऐसी खबर जो आपको सुबह ही ये जितने भी स्टॉक बताए थे, रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर भी इसमें बहुत बड़ी तेज़ी से विकास करने वाला दोस्तों। उनके भाग्य खुल गए जो हमने बताए थे दोस्तों आपको आठ महीना पहले। रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर जब ये पैंतालीस छियालीस रुपया का था कि इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़े हुए जितने भी स्टॉक हैं उसमें से रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर का भी हमने जिक्र किया था और बोला था कि ये आने वाले समय में बहुत बड़ा, भले ही ये नुकसान में और लोगों का नुकसान कर रही थी, लेकिन अब देख लीजिए वही स्टॉक और ये माला माल करने के लिए तैयार हो गया दोस्तों। चलिए दूसरी तरफ हम देख ले Indian Oil Corporation of India जो IOC के नाम से जानते हैं, ये सारे के सारे स्टॉक आपको अब 2030, 7-8 साल के लिए जो अगर इस स्टॉक में इन्वेस्टमेंट अच्छा खासा जो इन्वेस्टर है, जो बड़े इन्वेस्टर हैं दोस्तों, आपकी हम बात नहीं करते हैं, जो बड़े इन्वेस्टर हैं, जो डीआई हैं, जो एफआईआई है, वो उनको खरीद कर और समझ लीजिए कि अपने अच्छे जगह रख देंगे और वो सात आठ साल के बाद फिर उसको चाबी से खोल के निकालेंगे। दो कंपनी हमारे देश की इस दिशा में बहुत तेज़ी से काम कर रही है और ये स्टॉक रुकने वाला नहीं है दोस्तों। भले ही ये स्टॉक आप दो साल से देख रहे होंगे कि ये पार्लर चल रहा है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे चल रहा है, लेकिन ये ऊपर नीचे चलते चलते अब इस स्टॉक में बहुत बड़ा, इसलिए कि क्रूड ऑयल की समस्या धीरे धीरे हम कर कम करना शुरू करने की दिशा में चल रहे हैं और इसलिए कोई भी चीज़ कम करने के लिए लंबे समय लगता है दोस्तों।
Bharat petroleum corporation limited BPCL जिसका कोड है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में, और दूसरी company Hindustan petroleum corporation limited BPCL और HPCL, ये दो स्टॉक बहुत ही तेज़ी से भागने वाले हैं। इसकी शुरू में हमने किया था और intraday tech Mumbai M B A B K Singh इस दोनों स्टॉक को आपको एडवाइस कर रहे हैं कि आने वाले समय अब ये बहुत तेज़ी से रैली बनाने जा रहे हैं। दोस्तों पहली बार आप आए Intraday Tech Mumbai में तो हमारा सोमवार की बात M B A B K Singh के साथ 2 जनवरी 2021 से चलता आ रहा है। हर शुक्रवार, शनिवार, रविवार 3 दिन में एक दिन आता है। ये सारे वीडियो आप जरूर देखिए, आपको बहुत ही काम आएगा। और नए आने वाले शेयर मार्केट में अभी अभी आए अगर शेयर मार्केट में Bombay stock exchange, national stock exchange, Bharat के स्टॉक एक्सचेंज में ट्रेडिंग के लिए किसी तरह का वो ट्रेडर हो, उनको intraday tech Mumbai M B A B K Singh बहुत बहुत स्वागत करते हैं। I must welcome to all of you intraday tech Mumbai M B A B K Singh. दोस्तों एक चीज़ याद रख लीजिए, हम किसी भी ऐसे स्टॉक को भी नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं जो सिर्फ और सिर्फ हाइड्रोजन ग्रीन से रिलेटिव नहीं रखता हो। हम ये नहीं कहते हैं कि सिर्फ हाइड्रोजन को लेकर रख लीजिए, लेकिन ये हमारे लिए और आपके लिए आपके पैसों को बढ़ाना चाहिए। ऐसे स्टॉक को जो लॉन्ग टर्म के लिए, जो दूरदर्शी क्यों बोलते हैं, दूरदर्शी लोग क्यों सफल होते हैं और इसलिए सफल होते हैं कि उनकी दूरदर्शिता जो देखते हैं वो एक आम आदमी नहीं देख सकता है, एक जनरल साधारण सोचने वाले नहीं देख सकते, छोटी सोच वाले नहीं देख सकते उसको। Intraday tech Mumbai M B A B K Singh के जैसे लोग देखते हैं, वही पैसा कमाते हैं। और हम आपको बार बार करते हैं दोस्तों कि आप इन्वेस्टर बनेंगे जरूर एक दिन। आप बूंदे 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 थोड़ा थोड़ा लीजिए, लेकिन ऐसे स्टॉक में आप लगा लीजिए। कोई भी पावर सेक्टर के स्टॉक हो, टाटा पावर भी उसमें शामिल है दोस्तों। चलिए अब दूसरी तरफ मैं बता दूं, ये नज़रअंदाज इसलिए कह दिया दोस्तों कि हम इसलिए कि हाइड्रोजन स्टॉक्स की चर्चा बहुत तेज़ी से है, सारे भरे हुए हैं वीडियो हाइड्रोजन ग्रीन एनर्जी और सोलर एनर्जी से जुड़े हुए, लेकिन हमने तो एक साल पहले ही बता दिया था दोस्तों, हमने देख लिया था कि क्या होगा 2025 के बाद दोस्तों। पैंतीस हजार करोड़ की इसमें इन्वेस्टमेंट के बाद इसमें विदेशी इन, जो इन्वेस्टर हैं बहुत तेज़ी से छलांग लगाकर कूद कर आकर इसको दबोचना शुरू किए। और ये मत देखिए कि आज रेड निशान में, भले ही आप रेड निशान में देखे होंगे, आप gail gail नहीं गया, एनटीपीसी गया था, गुजरात एल्काइंस जो भी ioc, कोई भी रेड निशान में जाएगा, लेकिन आने वाला ये समय जो, इसलिए कि जब तूफान आने को होता है तो हवाएं पहले बहुत तेज़ी से चलती है दोस्तों, और फिर उसके बाद तूफान आता है, और जब तूफान आता है तो उसमें ढूंढना बड़ा मुश्किल हो जाता है, और जब शांत होता है तो फिर तो वही तूफान आया है रेड निशान का, और ये रेड निशान 2024 के बाद शेयर मार्केट भारत की स्टॉक एक्सचेंज जो है, भारत की स्टॉक मार्केट शेयर बाज़ार जो है आपको देखने को मिलेगा। हम भी रहेंगे, आप भी रहेंगे, फिर देखेंगे दोस्तों। सोमवार की बात, ये वीडियो हर बार की तरह इस बार भी लंबा होगा, क्योंकि हम राष्ट्र के हित में और पूरी ग्लोबली बात करते हैं इसमें, और इसलिए करते हैं कि हमारे आने वाला जो पीढ़ियां हैं, हम रहें न रहें, उनको स्वस्थ और सुरक्षित और शिक्षित होना बहुत ही अति आवश्यक है दोस्तों। हम एक बात पूछना चाहते हैं दोस्तों आपसे, हम किसी की चर्चा नहीं करेंगे, सिर्फ हम और आप बात करेंगे। आप देख रहे हैं, सुन रहे हैं और मैं बोल रहा हूं और आपको मैं बता रहा हूं। अगर आप और हम इस धरती पर पैदा हुए दोस्तों, हमें ये बात पता है, दुनिया के किसी भी कोने में, ये पूरी ब्रह्मांड की बात करते हैं। हम क्यों बात करते हैं दोस्तों, हम हमारे जैसे लोग क्यों बात करते हैं? वसुधैव कुटुंबकम, पूरा दुनिया ही हमारा परिवार है, पूरा विश्व ही हमारा परिवार है, पूरा विश्व ही हमारा परिवार है। वसुधैव कुटुंबकम क्यों कहते हैं? आपको इस वीडियो में हमें नहीं लगता है कि इस तरह की बातें किसी ने बताया होगा और आपने सुना होगा, तो सुन लीजिए दोस्तों। हम कभी भी भेदभाव में विश्वास नहीं करते हैं। पूरा आपको एक एक बारीकियां हम आज इस वीडियो में बताएंगे दोस्तों। शेयर मार्केट के पीछे ही और इससे जुड़े हुए ही ये बातें हैं जो शेयर मार्केट में आने वाला जो भविष्य आपका है। जब शेयर मार्केट में आए हैं तो ये भी बातें जानना जरूरी है, तभी आप पैसा बनाएंगे। और कौन से किस तरह के स्टॉक में भेदभाव नहीं करना है, आपको पैसा कमाना है दोस्तों। तो हमें आप, आप बता दीजिए दोस्त कि आप पूरी दुनिया की बात करते हैं, भारत में हमारा वीडियो कोई सुन रहा है या देश इस, इस भारत की धरती के बाहर भी, इस धरती माँ दी मदर दी मदर हमारा, हमारी आने वाली जो फिल्म है दोस्तों, फ्यूचर में, भविष्य में GLOBE WARMING पे हमारी एक पिक्चर है वो ज़रूर आएगी। उसका टाइटल है दी मदर। हमने टाइटल रजिस्टर्ड भी करवा चुका है दी मदर कि भारत माँ जो है बहुत ही दुख में है और बहुत ही सहन कर रही है दोस्तों। सहन क्या कर रही है दोस्तों, आपको मैं बता दूं, वो उसकी जो मांसपेशियां हैं दोस्तों, उसकी जो ब्लड है दोस्तों, उसकी हड्डियां हैं दोस्तों, और जो मांस रूपी जो मिट्टी है दोस्तों, वो मिट्टी में लगभग साढ़े तीन फीट तक, तीन फीट तक जहर बन चुका है दोस्तों। उसकी खून में जहर भर गया दोस्तों। अब वो करा रही है, अब वो आह आह कर रही है, लेकिन माँ माँ होती है, वो नहीं चाहती है कि हम अपने बच्चों से ये कह सकें कि वो अरे मेरे बच्चों, मेरे बेटों, हमें तो कैंसर हो गया है। और दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ केमिकल सेक्टर की और केमिकल वाले, केमिकल वाले खाद की, रासायनिक खाद की। हम ऑर्गेनिक की तरफ जब तक नहीं बढ़ेंगे हमारी धरती माँ और भी बीमार होती जाएंगी दोस्तों। और ये कंसेप्ट दूसरी तरफ ये देश पूरी दुनिया में जो GLOBE WARMING का खतरा है दोस्तों, जो आने वाले समय में क्या भयावह स्थिति होगी, हमारे इस स्क्रिप्ट में, हमारे जो ये फिल्म है उसमें स्क्रिप्ट में, ये वीडियो में थोड़ा बहुत चर्चा करेंगे इसकी कहानी की कि क्या हमारा कॉन्सेप्ट है। तबाह हो गई समुद्र की, समुद्र के किनारे पूरी दुनिया के जो समुद्र के कोई भी अटलांटिक महासागर हो, हिंद महासागर हो, प्रशांत महासागर हो, बंगाल की खाड़ी हो या अरब सागर हो, किसी भी समुद्र के किनारे रहने वाले तीन सौ पैंसठ शहरें जो तबाह होती दिख रही हैं दोस्तों, उससे कोई भी नहीं कर सकता। और ये हमारी स्क्रिप्ट का एक हिस्सा है। उसमें धरती करिए, अरे मेरे ही बच्चों को, मैं ही अपने बच्चों को अपने ही सामने मरते नहीं देख सकती दोस्तों। धरती माँ कहती है कि बचा लो मुझे, मुझे बचा लो, मुझे बचा लो, मेरे अंदर जहर घुल गया है, मेरे आसपास जो माहौल है, जो हमारे आसपास की जो वातावरण है वो बहुत ही खराब हो चुका है, अब मुझे सांस लेने में भी दिक्कत हो रही दोस्तों। और आने वाले समय में धरती माँ कहती है कि अरे मेरे बच्चों, तुम्हारी औलाद आने वाले समय में ऑक्सीजन मास्क लगाकर, ऑक्सीजन अभी तो मास्क लगाने की ज़रूरत पड़ रही है दोस्तों, आने वाले समय में स्कूल में जब बच्चे जाएंगे तो मास्क की जैसे वाटर बोतल लेके जाते हैं वैसे मास्क का भी बोतल, ऑक्सीजन का बोतल लेकर जाना पड़ेगा। और ऐसे स्थिति को धरती माँ देख रही है और वो बहुत ही हैरान और परेशान है दोस्तों। ये विजुअल जो इसकी जो कॉन्सेप्ट है वो हमारा ये एक हिस्सा है, हम थोड़ा बहुत ये तो एक परसेंट में नहीं बता पाए दोस्तों। चलिए दोस्त शेयर मार्केट की बात करते हैं। तो दोस्तों ये बता दीजिए, अब ऐसी स्थिति को, ऐसी स्थिति से गुजरने के लिए और ऐसी स्थिति जब ये हम जान चुके हैं, और हमें नहीं बड़े-बड़े वैज्ञानिक और बड़े-बड़े शोधकर्ता और विशेषज्ञ ये देख रहे हैं दोस्तों, जिसमें हम तो आठ साल पहले ही देख चुके हैं दोस्तों। और ये आठ साल पहले का स्क्रिप्ट हमारा लिखा हुआ है, अभी तक ये इसलिए नहीं बना कि इसमें ढाई सौ करोड़ का ये बजट का ये फिल्म है दोस्तों, और ढाई सौ करोड़ के बजट के फिल्म के चलते हमने कई जगह ट्राई किया, कई सेक्टर में हमने काम किया दोस्तों, लेकिन हम नहीं चाहते हैं कि कोई हमें फाइनेंस करके और उसकी स्क्रिप्ट को चेंज करे। हम चेंज करने की इजाज़त नहीं दी, इसीलिए आज तक अभी पेंडिंग में है, लेकिन हम अपने पैसे से इसको बनाएंगे। मुझे कोई लालच नहीं दोस्तों कि हम, हमें प्रॉफिट और हमें इस कमर्शियल फिल्म बनाना है। हमें तो दुनिया की देने के लिए, दुनिया को कुछ देने के लिए ये हमारा कॉन्सेप्ट है दोस्तों। और ये एक्स्ट्रा जब भी ये रिलीज होगा नहीं रहेगी ये स्टोरी और कहानी, हम किसी को अलाउ नहीं कर सकते, इसलिए कि खुद ही मैं I am already director and writer. चलिए दोस्तों दूसरी तरफ तो हम ये इस लाइन पे थे दोस्तों कि जब हम ऐसे बड़े सपनों को, बड़े वसुधैव कुटुंबकों को लेके बात कर रहे हैं दोस्तों, इसी रास्ते में बीच में ऐसे लोग आते हैं जो जाति, धर्म, मजहब, अरे पूरी दुनिया एक ही पंथ है, कोई धर्म नहीं, धर्म तो होता ही नहीं दोस्तों, पंथ होता है। आप नहीं जानते तो जानते हो। और पंथ, what is definition of panth, what is definition of religion? धर्म नहीं, रिलीजन का मतलब होता है पंथ, और पंथ की परिभाषा जो जानते हैं दोस्तों वो लोगों को नहीं बताते हैं जो लोग नहीं जानते दोस्तों। और इसी के चलते हमारे देश में कभी-कभी अच्छा कार्य करते हुए कहीं-कहीं ब्रेक लगा दी लग जाता है, थोड़ी रुकावट हो जाती है, लेकिन इस रुकावट के बावजूद भी नहीं बढ़ने वाला है। हम पूछना चाहते हैं दोस्तों, और आप भी पूछिए ऐसे लोगों से जो आपके आसपास रहते हैं और आपसे सवाल करते हैं कि ये धर्म के नाम पे, ये जाति के नाम पे, एक मजहब के नाम पे, ये पंथ के नाम पे, अरे पूरी दुनिया एक ही जात है दोस्त, वो है मानव जात, इंसान। सूरज से जब धरती आई, धरती जब आई थी कुछ भी नहीं था, तो हमें तो एक ही इंसान। इसीलिए मैं बोलता हूँ दोस्तों, हम बोलते हैं और हमारा जितना भी समाज होता है बोलते हैं वसुधैव कुटुंबकम। हम एक बात बताओ, तुम जाति को बांटते हो, तुम धर्म को बांटते हो, तुम मजहब को बांटते हो, तुम तो इंसानों को बांटना शुरू कर दिए। अरे तुम बांटना है तो बांटो ना, जो देने वाला है वो तो भेदभाव ही नहीं रखता दोस्तों। वो जब भेदभाव नहीं करता है जिसने तुमको जिंदगी दिया दोस्तों, जिस जिंदगी में तुम सांसें ले रहे हो वो हवाओं, हवा ने तुमको नहीं बांटा। हवा क्या, हवा में जो हम सांस लेते हैं दोस्तों, आप बता दीजिए, वो हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई और अमेरिका, रूस, जापान, पाकिस्तान, ऑस्ट्रेलिया और भारत देखता है क्या? हम जो हवा में सांस लेते हैं, ऑक्सीजन लेते हैं, वो किसने, कहाँ से आता है, किधर से आता है दोस्त? उस ऑक्सीजन को बचाने के लिए हमारा फिल्म भी है और हम उसी दिशा में हमारा देश भी काम कर रहा है। उसी का एक हिस्सा है हाइड्रोजन, ग्रीन हाइड्रोजन का। हवा जे जो ईश्वर ने दिया हवा, उसमें तुम उसको जब वो बांटने, बांटने के लिए नहीं तैयार है, तुम तो बांटना है तो हवा को बांट दो, ऑक्सीजन को बांट दो। ये हिंदू को ये, ये हिंदू का हवा है, ये मुसलमान का हवा है, ये सिख का हवा है और ये ईसाई का हवा है। अरे क्या बात करते हो? अरे जो तुम पानी पीते हो, तुम पानी पीते हो, चाहे अमेरिका में पानी पिए, चाहे वो पाकिस्तान में पानी पिए, चाहे वो रूस रसिया में पानी पिए, चाहे वो इंग्लैंड में पानी पिए या भारत की धरती में पानी पिए, अगर वो पानी की जात होती तो बता दीजिए दोस्तों कि क्या होता आज। आज ये हवा की जात होती तो क्या होता दोस्तों, आज पानी की जात होती तो क्या होता दोस्तों। तो जब पानी वाटर डिवाइड नहीं किया, पानी तुमको नहीं समझता कि तुम हिंदू हो कि मुसलमान हो, सबकी प्यास बुझाता है। वो हवा ऑक्सीजन वो नहीं पूछता कि तुम किस जाति को किस धर्म के हो। उसने जब भेदभाव नहीं किया तो तुम कौन हो? हम पूछते हैं दोस्तों, आप भी पूछिए और इस चीज़ को बहुत ही बारीकी से समझिए जो मैं बोल रहा हूँ, बहुत ही गहरी एनालिसिस के बाद मैं बोल रहा हूँ ये दोस्तों।
हम और आप अगर समझदार हो गए तो फिर इन जो दुष्प्रचार और सिर्फ और सिर्फ पानी को यहाँ इसकी बस चले, इनकी बस चले तो ये पानी के भी जात बना देंगे और हवा की भी बात बना देंगे, ये प्रकाश सूरज के प्रकाश की जात बना देंगे, इसकी बस चले तो, लेकिन लेकिन इनकी बस नहीं चलेगी। हम पूछना चाहते दोस्तों, और आप भी पूछिए, क्या क्या मंदिर तोड़ने खुदा आए थे? क्या मंदिर, अयोध्या की मंदिर तोड़ने खुदा आए थे? कि बाबरी मस्जिद जिसको बोलते हैं, राम आए थे? क्या मंदिर तोड़ने खुदा आए थे? कि क्या मस्जिद तोड़ने राम आए थे? इस बात को बहुत बहुत ही गहरी और बहुत ही बारीकी से लीजिए दोस्तों। चलिए हम बात बात करते हैं दोस्तों हाइड्रोजन स्टॉक्स की, और हाइड्रो हाइड्रोजन स्टॉक्स में आप लिस्ट लिख लीजिए और इसको भूलिएगा नहीं। bpcl, hpcl और थाइसन ग्रुप, बेट्स, relienceIndustries.